आज हम देख सकते हैं जो हुआवेमेज बने हैं इतने सालों में इतने हाइवेर्च में भुण्थेầy एक रिकॉरॉप कि इनके इज से जिसकी हम comparison कर सकते हैं ऐसी बंडे भारत ट्रेन 100% एक एक पार्ट उसका भारत में बना ऐसी बंडे भारत ट्रेन जो 180 की स्पीर से भागती है और रेल्वे मिनिस्टर जी ने कहा है एक बार सारे रेल्वे लाइन का काम पूरा हो गया तो 250 Km की तेजी से यह ट्रेन भागेगी 250 Km पर अवर से यह ट्रेन भागेगी तो मैं ऐसा मानता हुँ कि कितनी लोगों को सुमिधा होगी चाए वो रेल्वे हो चाए पोर्ट हो चाए एरपोर्ट हो जब मोधी जी आये तो देश में 74 एरपोर्ट्स पे उसमें से भी 20-25 ऐसे थे कि जो अनुपरेशनल थे आज ऑपरेशनल 149 यह तो टाइम एरपोर्ट यह मोवी जी के तयार किये और सारे एरपोर्ट को अपरेशनल भी किया और उसको अच्छे तरीके सी तयार किया आज एक जमाना था कि एरपोर्ट को लोग यह मानते थी कि इस आज दुनिया में वही पर कुद्योग व्यापार और इंडस्ट्री जाती है जहां एरपोर्ट होता है एरपोर्ट इस मैगनेट जहां पर व्यापार तयार होता है जिसके कराण जॉब्स क्रेट होते हैं जिसके कराण रोज़दार मिलता है आज 15 करोड लोग देश के फ्ला करने वालों की क्योंकि आम आडमी को भी अब उदने का सपना वो पूरा कर सकता है यह मोदी जिने उडान स्कीम के माध्यम से आज किया हुआ है इसलिए अगर हम देखे तो भारत बहुत आगे बढ़ा है मैं लिया लगदा गया था वहां पर एक कार्यक्रम था यह हमारी सेन कार्यक्रम आयुजित किया था वहां में गया था और कार्यक्रम के बाद वो जो कमांड है उस कमांड के नर्दन कमांड के जो प्रमुख है उनके साथ मैं चर्चा कर रहा था तो उन्होंने मुझे कहा कि we are very thankful to Modi government because they have constructed roads on the border तो मैंने कहा कि इससे पहले नहीं हुए थे तो उन इंफ्रस्ट्रक्ट्चर तैयार कर दिया उनके रोडस वहार तक पौश गए चाइना हमारे उपर अटैक कर सकता है और अटैक करने के लिए दे करने के लिए अर्मी सारे उनके जितना सारी चीज़े लानी पड़ती है यह सारी चीज़े 24 आवर्स में मोबिलाइज कर सकते है और हमारे पास तो आठ दिन तक चाइना आगया तो आठ दिन तक हम हमारी चीजों को मोबिलाइज में ने कर पाई में उन्हें का सरकार के तरफ से जवाब आया कि हमने इसी लिए रास्ते नियु बनाए क्यूंकि चाइना बाडर तक आ गया और अगर हम रास्ते बनाएगे तो हमारे रास्तों से चाइना अंदर आ जाएगा चाइना को हमें अंदर भी आने दिला है उसलिए अंधे रास्ता आ गिला और आज किति ये है जिस प्रकार का इंफ्रस्ट्रक्टर्चर आज हमारी सरकार ने तैयार किया है और मांक्र पिछले 6-7 सालों में जो तैयार हुआ ह वी केन मोबिलाइज अवर फोर्सेस इंट्वेल वर्स चैनल 24 घंटे में कर सकता है हम 12 घंटे में कर सकते हैं इस प्रकार की आज हमारे बॉर्डर पर ये जुवस्ता मुदी जी की सरकार के करा हुई है